आज नौ परवरी 2021 के मतूर महावाद के, आज की मुडली में बाबा ने कहा कि तुम बच्चे एक इश्वरी परिवार के, ये हमारी गौडली फैमिली है, और गौडली फैमिली का प्लैनिंग क्या है? तो गौडली फैमिली का सबसे बड़ा प्लैनिंग है, फैमिली प्लैनिंग, मनुष्य कितना पुर्शार्थ करते हैं, बर्द कंट्रोल को, परन्तु बाबा कही ये तो होना नहीं है, और दूसरी और, ये गौडली फैमिली का विशेश प्लैनिंग है, अधर्म का नाश और ए यहें तुम बच्चों को उसके लिए स्वयम में कोई भी प्रकार का अशुद्ध बोजन को सुविकार नहीं करता है, अपने जीवन को शुद्ध सात्रिक बनाना है और निरंतर ये पढ़ाई को पढ़ते रहना है, क्योंकि तभी तुम अमर लोग की स्थापना करने के निमित सुनते हैं बाबा के मधूर महावाद के, ओम शांती, मीठे बच्चे, तुम अभी अमर लोग स्थापन करने के निमित हो, जहां कोई भी दुख बापाप नहीं होगा, वह है ही वाइसलेस वर्ल्ड, प्रश्न है, गॉडली फैमली का वंडर्फुल प्लैन कौन सा है, उतर, गॉडली फैमली का प्लैन है, फैमली प्लैनिंग करना, दूसरा, एक सत धर्म स्थापन करना, अनेक धर्मों का विनाश करना, मनुश्य बर्थ कंट्रोल करने के प्लैन्स बनाते हैं, बाप कहते हैं, उनके प्लैन्स चलना सके, मैं ही नई दुनिया की स्थापना करता हूँ तो बाकी सब आत्माएं उपर घर में चली जाती है, बहुत थोड़ी आत्माई ही रहती है ओम शांती, यह घर भी है, युनिवर्सिटी भी है और इंस्ट्यूशन भी है तुम बच्चों की आत्मा जानती है कि वह है शिव बाबा, आत्माई है शाली ग्राम जिनका यह शरीर है, शरीर नहीं कहेगा हमारी आत्मा आत्मा कहती है अमारा शरीर आत्मा है अविनाशी, शरीर है विनाशी अभी तुम अपने को आत्मा समझते हो, अमारा बाबा शिव है वह है सुप्रीम फादर, आत्मा जानती है, वह हमारा सुप्रीम बाबा भी है, सुप्रीम टीचर भी है, सुप्रीम गुरु भी है कैसे हैं, बाबा समझाते हैं, बक्ति मार्ग में भी बुलाते हैं, ओ गौड फादर मरने समय भी कहते हैं ए भगवान ए इश्वर उकारते हैं न परन्तु इसकी बुद्धी में यथार्थृती बैठता नहीं है फाधर तो सब आत्माओं का एक हो गया फिर कहा जाता है एपतीत पावन तो सभी फाधर कहकर के तो बुलाते हैं फिर कहा जाता है यह पतीत पावन तो गुरू भी हो गया क्योंकि पतीतों को पावन करना सदगती करना यह तो गुरू भी कर सकते हैं तो गुरू भी हो गया कहते हैं न कहते हैं दुख से हमको लिबरेट कर शांतीधाम में ले जाओ तो बाप भी हुआ फिर पतीत पावन सत्गुरू भी हुआ फिर स्रिष्टी चक्र कैसे फिरता है मनुष्य 84 जन्म कैसे लेते हैं वो बेहत की हिस्ट्री जोगरफी सुना गए है इसलिए सुप्रीम टीचर भी हुआ तो कैसे बाबा सुप्रीम फादर सुप्रीम सत्गुरू और सुप्रीम टीचर है ये बाबा ने स्वष्ट किया अज्यान काल में बाप अलग टीचर अलग, गुरु अलग होते हैं ये बेहत का बाप टीचर गुरु एक ही है कितना फर्क हो गया बेहत का बाप बेहत का वर्सा देते हैं बच्चों को वह भी हद का वर्सा देते हैं पढ़ाय भी हद की है वर्ल्ड की हिस्ट्री जोग्रफी को तो कोई जानते नहीं ये किसको पदा नहीं है लक्षमी नारायन ने राज्य कैसे पाया इतना समय वह राज्य चला, फिर त्रेता के राम सीता ने कितना समय राज्य किया, कुछ नहीं जाने अभी तुम बच्चे समझते हो, बेहत का बाप आये हैं हमको पढ़ाने फिर बाबा सद्गती का रास्ता बताते हैं, तुम 84 जन्म लेते लेते पतीत बनते हो, अब पावन बनना है यह है तमो प्रधान दुनिया, सतो रजो तमो में हर चीज आती है यह जो स्रिष्टी है, उनकी भी आयू है, नई सो पुरानी, पुरानी सो फिर नई होती है यह तो सब जानते हैं, सत्यूग में भारत ही था, उनमें देवी देउताओं का राज्य था, गौड गौड़ेस का राज्य था अच्छा फिर क्या हुआ, फिर उन देवी देवताओं का क्या हुआ, अच्छा फिर क्या हुआ, उन्होंने पुनर जनम लिया, सतो प्रधान से सतो, रजो, तमों में आये, इतने इतने जनम लिये, भारत में पाँच जार वर्ष पहले, जब लक्षमी नारेड का राज्य था, तो वहां मनुष्य की आयू एफरेज सवासो से देड़सो वर्ष होती है उसको अमर लोग कहा जाता है, अकाले मृत्यू कभी होता नहीं यह है मृत्यू लोग अमर लोग में मनुष्य अमर रहते हैं आयू बड़ी रहती है, सत्यूग में पवित्र ग्रहस्त आश्रम था वाइसलेस वर्ल्ड कहा जाता है, अभी है विश्यस वर्ल्ड अभी तुम बच्चे जानते हो, हम शिवबाबा की संतान बरसा शिवबाबा से मिलता है, यह दादा बहा डाड़ यह दादा, बहा डाड़, अर्थाद ग्रेंट फादर वर्सा दाड़े का मिलता है, दाड़े की प्रॉपर्टी पर सबका हक रहता है ब्रह्मा को कहा जाता है प्रजा पिता, एडम और इव, आदम बेबी वह है निराकार गौड फादर, यहाँ प्रजा पिता हो गया साकारी फादर इनको अपना शरीर है, शिव बाबा को अपना शरीर नहीं है तो तुमको वर्सा मिलता है शिव बाबा से ब्रह्मा द्वारा तादे की मिलकायत मिलेगी तु बाप द्वारा न? शिव बाबा से भी ब्रह्मा द्वारा, तुम फिर मनुष्य से देवता बन रहे हो मनुष्य से देवता की एक करत न लागी बाहर किसने बनाया? मनुष्य से देवता किसने बनाया? भगवान ने महिमा करते हैं ना ग्रंथ में ये महिमा ग्रंथ में आते हैं महिमा बहुत है जैसे बाबा कहते हैं अलफ को याद करो तो बे बाच्शाही तुम्हारे। गुरु नानक भी कहते हैं, जब साहब को तो सुख मिले। उस निराकार अकाल मुरत बाप की ही महिमा गाते हैं। बाप कहते हैं, मुझे याद करो तो सुख मिले। अभी बाप को ही याद करते हैं। लड़ाई पूरी होगी, फिर लक्षमी नारायम के राज्य में एक ही धर्म होगा। ये समझने की बाते हैं। भगवान वाज, पतीत पावन, ज्यान का सागर भगवान को कहा जाता है। बही दुख हरता सुख करता है। जब हम बाप के बच्चे हैं, तो जरूर हम सुख में होने चाहिए। बरुबर भारत बासी सत्युग में थे। बाकी सब आक्में शांती धाम में थे। अभी तो सब आक्में यहां आ रही है। फिर हम जाकर देवी दिवता बनेंगे। स्वर्ग में पाड़ बजाते है। यह पुरानी दुनिया है सुखधाम। नई दुनिया है सुखधाम। पुराना घर होता है तो फिर उनमें चुहे सरपादी निकलते हैं। यह दुनिया भी ऐसी है। इस गल्प की आयू 5000 वर्ष है। अभी है अंत। गांदी जी भी चाहते थे। नई दुनिया नई दहली हो। रामराज्य हो। परन्तु यह तो बाप का ही काम है। देवताओं के राज्य को ही रामराज्य कहते है। नई दुनिया में तो जरूर लक्ष्मी नारायन का राच्य होगा। पहले तो राधे कृष्ण दोनों अलग-अलग राजधने के हैं। फिर उन्हों की सगाई हुई तो लक्ष्मी नारायन बनते हैं। जरूर इस समय ऐसे कर्म करते होंगे। बाप तुमको कर्म, कर्म, विकर्म की गती बैठ समझाते हैं। रावन राच्य में मनुष्य जू कर्म करेंगे, वो कैसे होंगे। वह कर्म, विकर्म बन जाते हैं। सत्यूग में कर्म, अकर्म होते हैं। गीता में भी है, परंतु नाम बदल गया है। या है भूल, पिता में भी ये बात है, कर्म भी कर्म की गतिने तुम्हे समझाता, परन्तु बाबा कहे नाम बदल लिया है, या है भूल, कृष्ण जैन्ती तो होती है सत्यूदी, शिव है निराकार परम पिता, कृष्ण तो साकार मनुष्य है, पहले शिव जैन्ती होती है, कृष्ण जैन्ती भारत में ही मनाते हैं। शिव रात्री कहते हैं, बाप आकर भारत को स्वर्ग का राज्य देते हैं। शिव जैन्ती के बाद है कृष्ण जैन्ती। उनके बीच में होती है राखी। क्योंकि पवित्रता चाहिए। पुरानी दुनिया का विनाश भी चाहिए, फिर लड़ाई लगती है, तो सब खत्म हो जाते हैं, फिर तुम आकर नई दुनिया में राज्य करेंगे, तुम इस पुरानी दुनिया मृत्यू लोग के लिए नहीं पढ़ते हो, तुम्हारी पढ़ाई है नई दुनिया अमर लो के लिए, ऐसा तो कोई कॉलेज नहीं होगा, अब आप कहते हैं, इस मृत्यू लोग का अन्थ है, इसलिए जल्दी पढ़कर हुशार होना है, ऐसा तो दुनिया में कोई कॉलेज नहीं, पढ़ो यहां और दिगरी पाओ अभिश्यम, तो अब आप कहते हैं, इस मृत्यू ल वह बाप भी है, पतीत पावन भी है, पढ़ाते भी है, तो यह गौर्ड फादरली उनिवर्सिटी है। भगवान वाच है ना, कृष्ण तो सत्युक्ता प्रिंस है। वह भी शिवाबा से वर्सा लेते हैं। इस समय सब भविश्य के लिए वर्सा ले रहे हैं। फिर जितना पढ़ेंगे उतना वर्सा मिलेगा। नहीं पढ़ेंगे तो पद कम हो जाएगा। कहां भी रहो पढ़ते रहो। कहां भी रहो पढ़ते रहो। मुरली तो विलायत में भी जा सकती है। बाबा रोज साउधानी भी देते रहते हैं। बच्चे बाप को याद करो इससे तुम्हारे विकर्म बिनाश होंगे। आत्मा में जो खाद पड़ी है पर निकल जाएगे। आत्मा सौ परसेंट प्य हैं। अभी तो इंति और हैं। भक्ति तो मनुष्य बहुत करते हैं। तिर्थो पर मेलों पर लाखों मनुष्य जाते हैं। यह तो जनम-जनमांतर से चलाता है। कितने मंदीर आदे बनाते महनत करते हैं। फिर भी सीड़ी उतरते आते हैं। अभी तुम जानते हो हम चड प्रती कला से सुखधाम में जाएगे, फिर हमको उतरना है, फिर कला कमती होती जाती है, नए मकान का दस वर्ष के बाद बबका जरूर कम हो जाएगा, तुम नए दुनिया सत्युग में थे, 1250 वर्ष के बाद रामराज्य शुरू हो गया, अभी तो बिल्कुल ही तमो प्रधान है, मनुष्य कितने हो गए है, दुनिया पुरानी हो गई है, वे लोग तो फैमिली प्लैनिंग के प्लैंस बनाते रहते हैं, इतना मूझते रहते हैं, अम लिखते हैं यह तो गौड फाद का ही काम है, सत्यूग में नौदस लाख मनुष्य जाकर रहेंगे, बाकि सब अपने घर स्वीट होम में चले जाएंगे, यह गौड ली फैमिली प्लैनिंग है, एक धर्म की स्थापना, बाकि सब धर्मों का विनाश, यह तो बाप अपना काम कर रहे हैं, वह कहते हैं, पिक ऐसे करते करते होगा कुछ भी नहीं, यह प्लैनिंग तो बेहत के बाप के हाथ में है, बाप कहते हैं, मैं ही दुखधाम से सुखधाम बनाने आया, हर पांच जार वर्ष बाद में आता हूं, अलिव के अन्त और सत्यू के आदी में, अभी यह है संगम, जबकि पतीत दुन दुनिया बनती है, पुरानी दुनिया का बिनाश और नई दुनिया की स्थापना यह तो बाप का ही काम है, सत्यूग में था ही एक धर्म, यह लक्षमी नारायन विश्व के मालिक, महराजा महरानी थे, यह भी तुम जानते हैं, यह माला किसकी वनिवी है, उपर में है फू अंगलदाना, ब्रह्मा, सरस्वती, उन्हों की यह माला है, जो विश्व को नर्क से स्वर्ग, पतीच से पावन बनाते हैं, 108 की माला उन्हों की है, जिन्होंने विश्व को नर्क से स्वर्ग, पतीच से पावन बनाया है, जो सर्विस करके जाते हैं, उन्हों की ही याद र प्रवृत्ती मार्क पवित्र था, अभी तो पतीत है, गाते भी है, पतीत पावन आओ, आकर हमको पावन बनाओ, सत्यूग में थोड़ी ऐसे पुकारेंगे, सुख में कोई भी बाप का सिमिरन नहीं करते हैं, दुख में सब सिमिरन करते हैं, पाप है ही लिबरेटर, रहम दिल, ब्लिस्फुल, आकर सब को मुक्ती, जीवन मुक्ती देते हैं, बुलाते भी उनको है, आकर स्वीट होम में ले चलो, पाप को ही बुलाते हैं, आकर हमको स्वीट होम में ले चलो, अभी सुख है नहीं, यह है प्रजा का प्रजापत आच्य सत्यूग में तो राजा रानी प्रजा होते हैं बाप बताते हैं तुम कैसे विश्व के मालिक बनते हैं वहां तुम्हारे पास अथा अंगिनित धन रहता है सोने की इंटों के मतान बनते हैं मशीन से सोने की इंटे निकलती रहती हैं फिर उसमें भी हीरे जवाहरत की जड़ित करते हैं, वापर में भी इतने हीरे थे, जो लूट कर ले गए, अभी तो कुछ सोना दिखाई ही नहीं पड़ता है, यह भी ड्रामा में नून है, बाप कहते हैं, यह कहते हैं, बाबा, मैं हर पाँच अजार वर्ष बाद आता हूं, पुरानी दुनिया के बिनाश के लिए यह Atomic Bombs आदी बने हैं, यह है Science. बुद्धी से ऐसी ऐसी चीजे निकाली है जिससे अपने ही कुल का विनाश करेंगे यह कोई रखने के लिए थोड़ी बनाते हैं यह रिहर्सल होती रहेगी जब तक राजधानी स्थापन नहीं हुई है तब तक लड़ाई नहीं लग सकती तब तक लड़ाई नहीं लग सकती तयारियां तो हो रही है उसके साथ natural calamities भी होगी इतने आदमी होंगे नहीं अब बच्चों को इस पुरानी दुनिया को भूल जाना है अपुर्शार्थ पराते हैं बवा कि अब बच्चों को इस पुरानी दुनिया को भूल जाना है पाकि स्वीट होम स्वर्ग की बादशाही को याद करना है जैसे नया घर बनाते हैं तो फिर बुद्धी में नया घर ही याद रहता है न अब भी नई दुनिया की स्थापना हो रही है बाप है सर्व का सद्गती दाता आत्मा ये सब चली जाएंगे बाकि शरीर यहां खत्म हो जाएंगे आत्मा पवित्र बनेंगी बाप की याद से पवित्र जरूर बनना है देवताएं पवित्र है न उन्हों के आगे कब बीडी तम्मा को आदी नहीं रखी जाती वो वैश्नोब है विश्नुपुरी कहा जाता है वो है ही वाइसलेस वर्ल्ड यह है विश्नुपुर्ड अब वाइसलेस वर्ल्ड में जाना है समय बाकी थोड़ा है थोड़ा समय अभी रहा है यह तो खुद भी समझते हैं एटमिक बॉम से सब खत्म हो जाएंगे लडाई तो लगनी ही है बोलते हैं हमको कोई प्रेणा करने वाला है जो हम बना रहे हैं जानते भी है अपने कुल का विनाश हो रहा है परन्तु बनाने बिगर रह नहीं सकते शंकर द्वारा विनाश यह भी ड्रामा में नून है विनाश सामने खड़ा है ज्यान यग्य से यह विनाश ज्वाला प्रज्वलित कुई है अभी तुम स्वर्ग का मालिक बनने लिए पढ़ रहे हो यह पुरानी दुनिया खत्म वो नहीं बन जाएगे यह चक्र फिरता रहता है History must repeat पहले आदी सनातन देवी देवता धर्म था फिर चंद्रवन्शी, शैत्रिय धर्म फिर उसके बाद इसलामी बहुत ही आदी आए फिर जरूर पहले नंबर वाला आएगा और सब विनाश हो जाएंगे तुम बच्चों को कौन पढ़ा रहे हैं? बनिराका शिबाबा वही सिक्षक है, सत्गुरू है आने से ही पढ़ाई शुरू करते हैं इसलिए लिखा हुआ है शिब जैन्ती, सुगीता जैन्ती गीता जैन्ती, सो से कृष्ण जैन्ती शिबाबा सत्यू के स्थापना करते हैं कृष्ण पूरी सत्यू को कहा जाता है अभी तुमको बढ़ाने वाला कोई सादू संत मनुष्यत नहीं है यह तो दुखरता सुक करता, बेहत का बाप है 21 जन्म के लिए तुमको वर्सा देते हैं बिनाश तो हो नहीं है इस समय के लिए ही कहा जाता है किनकी दबी रही धूल में किनकी राजा खाए किनकी चोर नूट जाए चोरा कारी भी बहुत होगी सावा कहे चोरा कारी भी बहुत होगी आग भी लगने है इस यग्य में सब स्वहा हो जाएगे अभी थोड़ी थोड़ी आग लगेगी फिर बंद हो जाएगी थोड़ी अजुन देरी है सब आपस में लड़ेंगे छुडाने वाला कोई रहेगा नहीं रक्त की नदियों के बाद फिर दूद की नदियां बहेगी इसको कहा जाता है खुने नाहक खेल बच्चों ने साक्षतकार भी किया है इत इन आखों से भी देखेंगे विनाश के पहले बाप को याद करना है तो तमो प्रधान से आत्मा स्वतों ग्रधान बन जाएं बाप नई दुनिया स्थापन करने के लिए तुमको तयार कर रहे है राजधानी पूरी स्थापन हो जाएगी फिर विनाश होगा जब राजधानी पूरी स्थापन हो जाएगी फिर विनाश होगा अच्छा मिचे मिचे सिकिलते बच्चोपती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते हम सम रुहानी बच्चों की रुहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते, नमस्ते, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया आज की मुल्ली से धाना के लिए मुख्यसार है, पहली पॉइंट, विश्णुपूरी में चलने के लिए स्वयम को लायक बनाना है, संपूर्ण पावन बनना है, अशुद्ध खान पान त्याग कर देना है, विनाश के पहले अपना सब कुछ सफल करना है, तो तीन बाते बताई विश्णुपूरी में चलने के लिए लायक बनना है, तो कौनसी लायकात चाहिए, संपूर्ण पावन बनना है, अशुद्ध खान पान का त्याग कर देना है, और दिनाश के पहले अपना सब कुछ सफल कर देना ह दूसरी पॉइंट चल्दी चल्दी पढ़कर मुश्यार होना है, कोई भी विकर्मन नहों उसका ध्यान रखता है आज का बर्दान है त्याग और तपस्या द्वारा त्याग और तपस्या द्वारा सेवा में सफलता प्राप्त करने वाले सच्चे सेवाधरी प्वख सेवा में सफलता का मुख्य साधन है त्याग और तपस्या त्याग अर्थात मनसा संकल्ब से भी त्याग किसी परिस्थिति के कारट, मरियादा के कारट, मजबूरी से त्याग करना ये त्याग नहीं है किसी परिस्थिती के कारण, मर्यादा के कारण, मजबुरी से त्याग करना यह त्याग नहीं है। करने वाले सच्चे सेवाधारी है। आज का स्लोगन है अपनी तपस्या द्वारा, अपनी तपस्या द्वारा शांती के वाइब्रेशन फैलाना ही इश्व सेवाधारी बनता है। ओम शानती ओम शानती